दोस्तों सत श्री अकाल, नमस्कार, सलाम। दोस्तों, अगर हमने फैमिली वीज़ा के ऊपर अपनी फैमिली को यहाँ बुलाना है तो हमें कितनी इनकम शो करनी चाहिए, या IRS जब हम फिल करते हैं तो उसमें हम कितने की रिटर्न शो करें। और दूसरा सवाल दोस्तों कि क्या IRS के अंदर इनकम प्लस करके शो करना उन लोगों के लिए जो अभी TRC जिन्हें नहीं मिली है, ये सेफ़ है कि नहीं, आज हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं आज की वीडियो स्टार्ट करूं, सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों का बहुत बहुत थैंक यू करता हूं, क्योंकि जब भी मैं बाहर जाता हूं मार्केट में तो मुझे कोई ना कोई हमारे भाई पहचान लेते हैं, दुआ देते हैं, प्यार देते हैं कि आप एक अच्छा काम कर रहे हैं, लोगों को इन्फॉर्मेशन पास करते हैं, कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को सही जानकारी हो। थैंक यू सो मच. आप मेरी वीडियोस देखते हैं, पसंद करते हैं, प्यार करते हैं। और दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते ही हैं कि हमारा एक पुर्तगाल का ग्रुप है और आ, हमारा एक पुर्तगाल यूरोप EU का एक पेज भी है फेसबुक के ऊपर। पुर्तगाल के रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन होती है छोटी बड़ी, वो सबसे पहले मैं ग्रुप में ही शेयर करता हूँ। अक्सर मैं जॉब्स को लेकर भी, भी पोस्ट करता रहता हूँ। और अगर हमारे कोई भाई ढूंढ रहे हैं किसी को अपने साथ रखने के लिए तो ज़रूर पोस्ट शेयर करें दोस्तों। अगर आप किसी को जॉब दिलवा सकते हैं तो ज़रूर शेयर करें दोस्तों, एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। और अगर हो सके तो ज्वाइन करें दोस्तों। इसके अलावा जो हमारा EU का ग्रुप है उसके अंदर मैं अक्सर यूरोप की कौन कौन सी कंट्री के अंदर इमिग्रेशन ओपन है और हम लोग उसमें ट्रैवल कर सकते हैं, सेटल हो सकते हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन मैं उसमें शेयर करता हूँ। और अगर आप दोस्तों मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आपके पास दो ऑप्शंस अवेलेबल हैं, एक फेसबुक मैसेंजर और दूसरा इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम का जो लोगो है, जो बार कोड है मेरे अकाउंट का, वो आपको शो हो रहा होगा। अगर आप उसे स्कैन करेंगे अपने अकाउंट से तो आप मेरे अकाउंट तक आ जाएंगे और लिंक जो है वो भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। और दोस्तों, अगर हम ईमेल की बात करते हैं, फर्स्ट ईमेल की, तो अगस्त पंद्रह सोलह अगस्त से लेकर के तीस अगस्त तक मेरा ख्याल है कि सभी कंप्लीट हो चुकी हैं, सबको फर्स्ट ईमेल आ गई है। अब वो लोग इंतज़ार कर रहे होंगे सेकंड ईमेल आने का, ताकि वो लोग अपनी अपनी अपॉइंटमेंट की डेट्स उठा सकें। और अभी मेरा ख्याल है अभी पहली या दूसरी सितंबर वालों को फर्स्ट ईमेल रिसीव हो रही होगी। और जिन जिन भाइयों को फर्स्ट ईमेल रिसीव हो चुकी है और वो अभी सेकंड का वेट कर रहे हैं, तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि रात को सोने से पहले ज़रूर चेक किया करें। मेरा अंदाज़ा है कि शायद इस वीक में आप लोगों को अपॉइंटमेंट की ईमेल भी आ जाएंगी और आप तुरंत वो उठाएं ताकि आपको जल्दी से जल्दी डेट मिले।
तो दोस्तों, आज की वीडियो भी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, क्योंकि मुझे काफ़ी सारी इसके ऊपर सवाल आते हैं कि किसी ने फैमिली वीज़ा के ऊपर अपनी वाइफ को बुलाना है, किसी ने अपने वाइफ और बच्चों को बुलाना है, किसी ने अपनी मदर या अपने फादर या अपने parents को बुलाना है। तो हम इनकम कितनी शो करें और IRS के अंदर हम कितनी इनकम बढ़ाएं, और क्योंकि उसके अंदर सैलरी स्लिप्स भी शो आपको करनी पड़ती है, लास्ट थ्री कितनी इनकम आपकी है। क्योंकि दोस्तों जो फैमिली वीज़ा है वो डिपेंडेंट जो कार्ड आपके बिहाफ के ऊपर मिलेगा आपकी फैमिली को, वो डिपेंड करता है कि आप उन्हें यहाँ पर सपोर्ट कर सकते हैं कि नहीं। तो दोस्तों अगर तो आपने अपनी वाइफ और बच्चों को, दो बच्चों को भी बुलाना है, यानी तीन लोगों को आपने स्पॉन्सर करना है डिपेंडेंट वीज़ा के ऊपर, तो अमूमन 1500 पर मंथ या उससे प्लस इनकम आपकी होनी चाहिए। और दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन है ये किसी के पर्सनल एक्सपीरियंस के ऊपर बेस्ड है। हमारे एक भाई हैं, वो पोर्तो में रहते हैं, उन्होंने अपॉइंटमेंट ली थी और उन्हों उनको भी जो है ये बात इमिग्रेशन ऑफिसर ने उस समय बताई थी जब वो पेपर लेके गए थे फैमिली का, कि आप तीन लोगों को बुला रहे हैं और आप लोग जो इनकम है वो 1500 या उससे ज़्यादा रखिए, तो आप मेंबर्स को जितने मर्ज़ी बुला सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर तो आप सिर्फ अपनी वाइफ को बुलाते हैं या अपने हस्बैंड को बुलाते हैं तो तो इनकम जो है सात आठ सौ के करीब चल जाती है। क्योंकि अब अगर सिर्फ एक मेंबर आता है तो आपका खर्चा उतना ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि आपको रूम चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आप थोड़े से बड़े रूम में रहते हैं तो दो लोग हस्बैंड वाइफ एक रूम में रह सकते हैं, और वह हस्बैंड वाइफ आएगी या हस्बैंड आता है तो ये भी एक स्वाभाविक सी बात है कि वो जल्दी से जल्दी वो है काम तलाश लेगा और काम स्टार्ट कर देगा। इस वजह से उनके केस के अंदर इनकम का कोई इतना ज़्यादा इशू नहीं होता। पर अगर बच्चे आते हैं तो बच्चों के खर्चे बढ़ जाते हैं। बच्चों की वजह से कई बार जो मदर है वो जॉब नहीं कर पाती हैं या इतनी इनकम नहीं बना पाती हैं, क्योंकि बच्चों की टेक केयर भी करनी होती है। और बच्चों के लिए आपको रूम भी, एक रूम के अंदर आप चार लोग नहीं रह सकते, तो ये ज़ाहिर सी बात है कि आप लोगों को घर भी बड़ा लेना पड़ता है, तो खर्चे बढ़ जाते हैं। इस वजह से दोस्तों ये फिर सेफ की रिक्वायरमेंट रहती है कि क्या आप अपने जो फैमिली मेम्बर्स बुला रहे हैं उनको आप सपोर्ट कर सकते हैं कि नहीं, क्या आपकी इतनी आमदनी है। अगर नहीं है तो पहले आप उतनी आमदनी करिए, फिर आप जो है अपने फैमिली को यहाँ बुलाइए। सेम है दोस्तों, अगर आप अपने मदर या फादर को बुलाना चाहते हैं तो भी इतनी सी इनकम काफ़ी रहेगी, थोड़ी सी ज़्यादा कर लीजिए, क्योंकि ओल्ड एज होने की वजह से ये भी पता ही है कि वो काम नहीं कर पाएंगे। हज़ार के करीब आप इनकम पर मंथ की शो करें तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि ये दोस्तों पर्सनल एक्सपीरियंसेस के ऊपर ही है, इन्होंने कहीं रिटर्न में तो नहीं लिखा है कि अगर आप इनको बुलाना चाहते हैं, जितने लोगों को बुलाना चाहते हैं तो कितनी इनकम आप शो करें। तो इस वजह से दोस्तों आप लोग इस मार्जिन के बीच में रखिए कि अगर आपने सिर्फ हस्बैंड एंड वाइफ को बुलाना है तो सात आठ सौ के करीब काफ़ी है। अगर आपने सिर्फ एक मदर या फादर को बुलाना है तो भी हज़ार ग्यारह सौ के करीब इनफ है। अगर आप तीन लोगों को बुला रहे हैं तो पंद्रह सौ उससे प्लस आप इनकम रखिए अपनी IRS में, उसके अकॉर्डिंग शो करिए। अब दोस्तों दूसरा सवाल ये है कि जिन लोगों को रेजिडेंस कार्ड मिल चुका है वो अगर IRS के अंदर इन, इनकम बढ़ा देते हैं, चेंजेस कर देते हैं, और रियलिटी में भले ही नहीं है पर हमने IRS के अंदर बढ़ा दी है, तो दोस्तों उन लोगों को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि आप लोग ऑलरेडी रेजिडेंसी कार्ड ले चुके हैं और आप लोग वो तो गवर्नमेंट खुश होती है कि आप जितना ज़्यादा टैक्स जो है सरकार को दें। तो पर दोस्तों मेरा ऐसा मानना है, ये मेरी खुद की ओपिनियन है, मैं आप चाहें तो नहीं भी सुन सकते हैं, पर ये मेरी खुद की ओपिनियन है क्योंकि जो ट्रेंड इस समय चल रहा है इमिग्रेशन का, ऑफिसर्स का, ब्रांचेस के अंदर, कि जिन लोगों के पास TRC नहीं है, अगर वो अपनी IRS बढ़ा देते हैं और आपके पास शो करने के लिए नहीं है कि आपकी बढ़ी हुई इनकम का सोर्स क्या है। अमूमन फ़र्ज़ करिए कि आपकी जो रिकॉर्ड में जो सैलरी है वो 700 है अभी TRC लेने से पहले, और जब आप फिंगर्स करवाने गए हैं और आपने IRS में शो कर दिया है कि मेरी जो मंथली सैलरी है वो 1000 है, उस हिसाब से आपने टैक्स पे कर दिया है, तो जब आप फिंगर्स के लिए जाएंगे और उसके सामने तो सारी डिटेल होगी इमिग्रेशन की। अमूमन अगर आपने उसको IRS का डॉक्यूमेंट दिखाया और उसने यह मांगा आपसे, और एक तरफ वो आपका जो टैक्स इनकम है वो चेक करेगा कि भाई यहाँ पर तो आपका अकाउंट जो जॉब कॉन्ट्रैक्ट है वो एक है, उसके हिसाब से टोटल इतनी इनकम साल की होनी चाहिए है, पर आपने रिटर्न के अंदर इनकम ज़्यादा शो करी है, तो ये जो ज़्यादा वाला सोर्स कहाँ से आया है इनकम का, भी आप कौन सी जॉब करते थे, ये सोर्स ऑफ इनकम क्या है। इस सिचुएशन के अंदर दोस्तों अगर हम ये तो नहीं कह सकते इमिग्रेशन ऑफिसर को जी मैंने अपनी फैमिली बुलानी है इस वजह से मैंने इनकम बढ़ा दी है, क्योंकि ये तो फ्रॉड है सीधा सीधा कि आपने सोर्स कमाया नहीं है, बस सिर्फ डॉक्यूमेंट लेने के लिए हमने इनकम बढ़ी हुई शो कर दी है, तो ये तो सीधा सीधा फ्रॉड है, हम ये तो नहीं कह सकते हैं। और अब जैसा दोस्तों ट्रेंड चल रहा है कि वो लोग अगर आपसे कोई सवाल पूछ लें और आपको सामने से जवाब नहीं आता है, या आप आनाकानी कर रहे हैं, आपकी ज़ुबान थोड़ी सी डगमग कर रही है, तो उनको शक पैदा हो जाता है इन चीज़ों से ही। तो मेरा खुद का दोस्तों ये ओपिनियन है कि अगर आप IRS जिन लोगों को रेजिडेंसी नहीं मिली है तो वो उसी फ्लो में चलें जो सिस्टम में चल रहा है, उसमें मेरा ख्याल है चेंजेस नहीं करने चाहिए। आप इंतज़ार करें कि आप रेजिडेंसी ले लें, और रेजिडेंसी लेने के बाद दोस्तों आप, आपकी भले ही IRS अगर कम भी थी, पर रेजिडेंसी लेने के बाद हमें अच्छी जॉब मिल गई है, जैसे ग्लोवो की या उबर ईट्स वगैरह की, जहां महीने की आमदनी आपकी बारह सौ, तेरह सौ, पंद्रह सौ के करीब हो चुकी है, और ये आपके अकाउंट में भी शो करेगा बाकायदा, आपके पास जो है सैलरी स्लिप्स भी होंगी, तो उसके बिहाफ के ऊपर भी आपको जो है रेजिडें जो फैमिली वीज़ा है वो पास हो जाएगा। तो दोस्तों इस वजह से मुझे ये कुछ सही नहीं लगता कि आप जिन लोगों को रेजिडेंस कार्ड नहीं मिला है और वो इंतज़ार कर रहे हैं अपॉइंटमेंट का, और वो IRS के अंदर इस तरह से आउट ऑफ द ट्रैक जा कर के आप चेंजेस अगर करते हैं तो ये मेरी खुद की राय है दोस्तों, ऐसा कहीं लिखा नहीं है, क्योंकि मुझे थोड़ा अगर हम टेक्निकली सोच के देखें तो ये थोड़ा सा डाउटफुल लगता है कि भाई तुमने जो शो किया है और तुमने जो रिटर्न फाइल की है इनकी अमाउंट आपस में मैच नहीं कर रही है, तो जो एक्स्ट्रा इनकम तुमने शो करी है यहाँ पर वो उसका सोर्स क्या है? अगर वो ऐसा कहीं सवाल आपसे पूछ ले तो हमारे पास आंसर कोई नहीं है। और इन चीज़ों से हमको बचना चाहिए स्ट्रिक्टली, क्योंकि आजकल तो ये लोग मौका तलाश रहे हैं कि किस तरह से हम लोग जो है वो पता करें गड़बड़। तो ये मेरी खुद की पर्सनल राय है, जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा, ये ज़रूरी नहीं है मानना आपका, मुझे जो लगा सही चीज़ों को देख करके वो मैंने आप लोगों से शेयर किया है। अगर आपके सर्कल में ऐसे लोग हैं जिन्होंने इनकम बढ़ा करके और फिंगर्स करवाए हैं और उनको मिल चुकी है, कोई मसला नहीं है, सिर्फ मेरी राय है आप लोगों के लिए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों के कोई सुझाव हैं और अगर आप लोगों को लगता है कि मेरी इन्फॉर्मेशन गलत है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए, तो मैं उसे करेक्ट करूंगा ताकि सही इन्फॉर्मेशन जो है वो आप तक पहुंचे। उस जैसा कि मैंने स्टार्ट में बताया कि अगर आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो ज़रूर आपके पास इंस्टाग्राम और मैसेंजर की ऑप्शन अवेलेबल है, आप चाहें मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों के सवालों के सही जवाब देने की। इसी तरह से अपना प्यार और आशीर्वाद बना के रखिए दोस्तों। अब मिलेंगे अगली वीडियो के अंदर, तब तक आप सब लोगों का बार बार हार्दिक तौर से धन्यवाद।